अकाउंट खुलवाओ। याद रखना इस बात को कि ये अमीरों का खेल नहीं है, इसे मध्यम वर्गीय परिवार यानी हम जैसे एवरेज फैमिली वाले भी इसमें इन्वेस्ट करके पैसा कमा सकते हैं। बहुत सारी स्टोरीज हैं जिन्होंने share market में इन्वेस्ट करके पैसा कमाया है। आप लोग एक बात याद रखिएगा, बहुत लोग ऐसा सोचते हैं कि बहुत रिस्की, लेकिन एक बात याद रखिएगा कि अगर आपके पास ऐसा कोई रास्ता नहीं है जिसमें आपका पैसा आपके लिए कमा रहा हो तो आपको जिंदगी भर काम करना पड़ेगा। इसलिए बेटर क्या है, काश मुझे मेरे स्टूडेंट लाइफ में share market के बारे में इतना कोई बता देता या मेरा डर खत्म कर देता तो शायद मैं आज अरबपति होता, सच बता रहा हूं। सो, अभी भी वक्त है, आप सौ रुपए से शुरू करिए, छोड़िए बड़ी चीज सोचना छोड़िए। सौ रुपए से शुरू करके आप अगर आप छोटी-छोटी इन्वेस्टमेंट भी करते हो ना, तो वो इन्वेस्टमेंट बाय द वे अगर आप कंपाउंडिंग जानते हो तो आप डेली का एक रुपया भी कंपाउंड होता रहेगा ना, तो महीने भर में वो छह से सात करोड़ रुपए बन जाता है। तो इतनी ज्यादा share market और कंपाउंडिंग और इन सब चीजों में पावर है, ठीक है। तो अगर आपने अपनी बैंक अकाउंट के साथ डीमेट अकाउंट अभी तक नहीं खुलवाया है तो खुलवा लो। share market में थोड़ा-थोड़ा सा पैसा इन्वेस्ट करो, ज्यादा नहीं, अपनी कमाई का दस प्रतिशत तो आप लगा ही सकते हो, नहीं तो डेली का सौ रुपया तो लगा ही सकते हो। बिलीव करो, ये आपकी जिंदगी बदल के रख देगा, मानो मेरी बात। इसलिए मैंने आपका डर खत्म करने के लिए लगातार हर वीक एक सेशन लेके आ रहा हूं ताकि आपको share market से प्यार हो जाए, इन्वेस्टमेंट से प्यार हो जाए, आप अपने पैसों को बढ़ता देखो अपने मोबाइल के अंदर। और ये सच है, I am also doing that. मेरा पैसा मैं खुद बढ़ता देखता हूं मोबाइल के अंदर। आप अपने पैसे को एफडी में रखते हो कोई रिटर्न नहीं है, सेविंग अकाउंट में रखते हो कोई रिटर्न नहीं है, म्यूचुअल फंड में डालते हो तब भी इतने कोई अच्छे रिटर्न नहीं है, प्रॉपर्टी में लगाते हो पैसा ज्यादा चाहिए लेकिन वो भी इतना सेफ नहीं है, मतलब सेफ है बट इतने ज्यादा आप उसमें उम्मीद नहीं लगा सकते हो। खैर उसमें पैसा भी बहुत ज्यादा चाहिए, ठीक है, प्रॉपर्टी और गोल्ड में इन्वेस्ट करने के लिए। लेकिन share market में इन्वेस्ट आप सौ रुपए से भी कर सकते हो। म्यूचुअल फंड से शुरू करो अगर आपको ज्यादा रिस्की लगता है, और अगर आप थोड़ा सा रिस्क उठाने को तैयार हो तो मैं आपसे कह सकता हूं कि share market आपकी जिंदगी और दुनिया दोनों बदल सकता है।